हेलो दोस्तों, अगर आप अपना पैसा share_market में इन्वेस्ट करके लाखों रुपए कमाना चाहते हैं तो आज ही आप स्टॉक के साथ जुड़कर अपना DEMAT ACCOUNT आप बिल्कुल फ्री में ओपन कर सकते हैं, जहां पर आपका ब्रोकरेज चार्जेस बिल्कुल ना के बराबर लगता है। ब्रोकरेज लगता है तो सिर्फ इंट्राडे ट्रेड में, वह भी सिर्फ बीस रुपये। तो आज ही आप अपस्टॉक के साथ में जुड़ सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करें और अकाउंट ओपन कराएं।
के बाजार में अब चौदह जून आपको एक और आईपीओ खुलने वाला है, sona comstar. आपको याद होगा यही कंपनी या फिर यही जो प्रमोटर ग्रुप है पहले सोना कोयो कंपनी चलाता था, अब इनकी नई कंपनी की लिस्टिंग होती हुई दिखाई देगी। प्राइस बैंड मैं आपको बता दूं 285 से 291 के बीच है। निवेशक इशू में 16 जून तक पैसा लगा पाएंगे। 5,550 करोड़ का ये इशू रहेगा। आ, तो ये फिलहाल डिटेल्स हैं। अब हमारे साथ sona comstar के चेयरमैन और नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर संजय कपूर जुड़ गए हैं। संजय, स्वागत है आपका एंड कंग्रेचुलेशंस, लिस्टिंग की आप लोगों ने पूरी तैयारी कर दी है। अब आपकी पहले सोना कोयो थी जो आपने बिजनेस बेचकर जेटी के एटी को दिया, अब ये आपकी हम कह सकते हैं सेकंड इनिंग्स होंगी लिस्टेड स्पेस में। तो tell us a little more about sona comstar, किस तरह की ग्रोथ आगे देखने को मिलेगी इस कंपनी के, क्या स्पेसिफिकेशंस हैं?
So we've been running, uh, all our businesses with the same compliances and the same efficiency that we've ran our listed company with. Uh, so, you know, we, we look forward to, uh, this new innings, as you call it, or, uh, and, uh, you know, to, to create value, uh, for our shareholders and our investors.
And I am sure you will, Sanjay. Uh, मैं आपसे ये भी समझना चाह रही हूँ, the last one and half year have been rather difficult courtesy Covid and it's impacted mostly export markets. आपके लिए क्या इंपैक्ट रहा कारोबार पर, अगर उसका एक अंदाजा हमें दे सकें?
लॉकडाउन में काफी अपॉर्चुनिटीज भी आए हैं, uh, काफी कंपनीज के लिए। Uh, अगर आप, uh, देखोगे कि, uh, काफी एफिशिएंसीज बिल्ड हुए हैं बिजनेसेस में, uh, businesses have gone digital, uh, built more efficiencies. हमारे बिजनेस में, में काफी एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटीज आए हैं, तो we are very, uh, fortunate, uh, to be in this position. Um, and, uh, I think lo-, uh, इस टाइम, uh, you know, ये पैंडेमिक में, uh, और लास्ट पैंडेमिक से, uh, जो फर्स्ट वेव था, uh, ग्रोथ काफी हुआ है कंपनीज में, ऑटो कंपोनेंट स्पेस में, uh, डिमांड काफी स्ट्रांग रहा है, uh, post, uh, the first wave, and I hope that it continues.
That's good to hear कि डिमांड अच्छी है और अपॉर्चुनिटी मिली। uh, मैं इनफैक्ट uh, संजय इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर आपसे राय लेना चाह रही हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ आप पर्सनली ईवी, ग्रीन एनर्जी को लेकर पैशनेट रहे हैं। uh, क्या आपका कंपनी का एक्सपोजर इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में है? क्या वहां पर आप बिजनेस को और बढ़ता देखते हैं?
So, you know, currently we're supplying 14% of our revenue comes from battery electric vehicles. Uh, अगर आप देखोगे कि हमारा मैन्युफैक्चरिंग ज़्यादा से ज़्यादा इंडिया में है, हम seventy five percent export revenue, export revenue, sorry, revenue comes from exports. और um, हम uh, देख, I mean, it's, it's pretty evident that the electric vehicle market is growing. Uh, It is slated to grow 36% year-on-year, from the reports that we read.
And hopefully you will be playing a bigger role in that market as well. Uh, Sanjay Kapoor, all the very best Sona Comstar के लिए। ऑफ कोर्स आपसे आगे चर्चा होगी जब इशू खुलेगा एंड लिस्टिंग के करीब भी। ऑल द वेरी बेस्ट इस इशू के लिए। चलिए, वक्त हो रहा है एक ब्रेक का। ब्रेक में जाते जाते खिलाड़ी नंबर वन का अपडेट आपके लिए फटाफट लेकर आएंगे।